नमस्कार दोस्तों, मैं रविंद्र सिंह फाववाद के थर्ड वीडियो में आप सबका स्वागत करता हूं और उम्मीद करता हूं आपको मेरे वीडियो काफ़ी पसंद आ रहे हैं। और दोस्तों एग्ज़ाम की दृष्टि से काफ़ी इंपॉर्टेंट है और मैं इसी तरह की वीडियो जो है हर बार बनाता रहता हूं। दोस्तों नए व्यूवर हैं उनसे रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि यदि आपको कुछ नई जानकारी मिले, वीडियो अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन दबाएं ताकि मेरे हर नए वीडियो की जानकारी आप तक सबसे पहले पहुंच सके। तो आज का हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है जो 41 से स्टार्ट होता है कि किस चित्रकार ने सेजान के प्रसिद्ध चित्र तीन स्नान मगन स्त्रियां तीन स्नान मगन खरीदा था। दोस्तों चित्र खरीदा है मातिस के द्वारा खरीदा गया चित्र है और यह चित्र दोस्तों मातिस के पास 1936 तक था। ठीक है, बाद में यह चित्र उन्होंने लूव्र संग्रहालय में दान में दे दिया था। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट बनता है यहाँ पर ये कि उन्होंने कहाँ पर दान में दिया, कब तक उनके पास चित्र था और किसका चित्र खरीदा था, किसने खरीदा था। तो हम इसके बारे में देख लेते हैं आगे कि इस चित्र के बारे में उन्होंने कहा कि मेरे चित्रकला के निर्णायक क्षणों में इस चित्र ने मुझे आत्मिक बल दिया, इससे मुझे प्रयत्नशीलता प्राप्त हुई। तो ये कथन थे उनके मातिस के इस चित्र के प्रति, तो इम्पोर्टेंट है। 42 क्वेश्चन हमारा है कि मातिस ने किससे प्रेरणा पाकर मूर्तिकला का अध्ययन करने लगे? तो रोंद रोंद व बैरिय से जो है वो प्रेरणा पाकर मूर्तिकला भी करने लगे थे। गुलाम शीर्षक की मूर्ति के मूर्तिकार थे। तो उन्होंने एक मूर्ति बनाई दोस्तों मातिस ने, जिसका शीर्षक था गुलाम। ठीक है, तो मूर्तिकार भी थे दोस्तों। इस मूर्ति की रोंद की मूर्ति चलता हुआ आदमी से काफ़ी समानता है। ठीक है ना, उन्होंने प्रेरणा दी, उनसे सीखा भी था दोस्तों उन्होंने कार्य। तो उन्होंने उसी का जो चलता हुआ आदमी जो एक मूर्ति है दोस्तों, ये रोंद के द्वारा बनाई गई मूर्ति है। तो यहाँ पर एक क्वेश्चन और बन जाता है। तो इसी के समान गुलाम जो शीर्षक की मूर्ति उन्होंने बनाई थी मातिस ने, उसी से मिलती जुलती है। फोर्टी फोर क्वेश्चन हमारा है कि मातिस ने पहली बार कब अपने चित्रों को प्रदर्शनी की, अपने चित्रों की प्रदर्शनी पहली बार कब की? तो 1901 ईस्वी में उन्होंने प्रदर्शनी की है। और कहाँ की, क्वेश्चन आता है कहाँ प्रदर्शनी की, तो सैलो दा अंधेपदाम में ये प्रदर्शनी उन्होंने की है। और 1901 से संबंधित कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हैं, क्योंकि मातिस फाववाद के लिए इम्पोर्टेंट करेक्टर हैं, चित्रकार हैं। तो 1901 में पिकासो ने युवा कला नाम की पत्रिका का प्रकाशन किया।
काफ़ी बार क्वेश्चन आया है ये। और 1901 में पिकासो ने पेरिस में अपने 75 चित्रों को प्रदर्शित किया था। 1901 से लेकर 1904 तक बनाए और यही काल उनकी कला का नीला काल कहलाता है। ये चित्र उन्होंने एक ही नीले रंग के प्रमुख स्थान देकर बनाए हैं और इन चित्रों के विषय हैं भिखारी, रास्ते, ठीक है, भिखारी, रास्तों के गायक, परिश्रमी व पीड़ित लोग, कसरत करने वाले आदमी। इस काल के प्रसिद्ध चित्र हैं वृद्ध जीव, युगम, स्त्री करने वाली। ये चित्र जो है पिकासो के काफ़ी फेमस चित्र हैं। और नेक्स्ट क्वेश्चन था दोस्तों, वो था कि राजा रवि वर्मा ने तेज गति से चलने वाली लिथोग्राफी प्रेस की स्थापना किसकी सहायता से की, कब की? ठीक है, तो अठारह सौ चौरानवे ईस्वी में की है। में गोवर्धन दास खेतान मक्खनदास के सहयोग से गिरगांव, गिरगांव मुंबई में पड़ता है, में इस प्रेस की स्थापना की थी। उस इस प्रेस से प्रथम चित्र कौन सा बना? ठीक है, शकुंतला का जन्म जो है इससे प्रथम चित्र बना। सेकंड चित्र था दोस्तों देवी सरस्वती एवं देवी लक्ष्मी। ठीक है, तो एक बार एक क्वेश्चन आया था कि प्रथम चित्र किससे बना, तो शकुंतला का जन्म। उन्नीस सौ अट्ठानवे में इस मशीन को घाटकोपर में स्थानांतरित किया गया था और 1901 में फिर इस प्रेस, प्रेस मशीन को मालावली स्थानांतरित किया गया था। तो ये थे राजा वर्मा, राजा रवि वर्मा की प्रेस के विषय में कुछ क्वेश्चन। और नेक्स्ट है कि राजा रवि वर्मा ने अपनी लिथोग्राफी प्रेस में कब तक कार्य किया, तो 1901 तक कार्य किया। उसके बाद 1901 के बाद Raja Ravi Varma fine arts press के मालिक कौन बने, तो जर्मन फ्रिज सचलीचर, सचलीचर जो पहले उस मशीन के तकनीशियन के रूप में कार्य करते थे, वो एक के बाद 1901 के बाद जो है उसके वो मालिक बन गए थे। और फांत द गाम गुफा के चित्रों का उद्घाटन भी दोस्तों 1901 में हुआ था। तो इनमें से एक से संबंधित कुछ क्वेश्चन है जो इम्पोर्टेंट हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन हम देख लेते हैं हमारा 45 कि मातिस के चित्रों की एकल प्रदर्शनी कब हुई। ठीक है, तो एकल प्रदर्शनी की यदि हम बात करें मातिस की तो वो 1904 ईस्वी में हुई है। फाव कला की विकास अपने चरम पर था, तो कब था, 1905 से लेकर 8 तक मातिस के द्वारा ये चरम पर रहा है। और प्रसिद्ध चित्र विलास के चित्रकार, ठीक है, विलास चित्र है कि चित्रकार है मातिस। यह चित्र उन्होंने 1905 में सेलो द अदेपदाम में रखा था। ठीक है, और यह चित्र मातिस की बिंदुवादी चित्र शैली का उदाहरण है।
कुछ समय तक सिनियाक व क्रॉस के संपर्क में आकर मातिस ने बिंदुवादी शैली में भी चित्रण किया है। तो मातिस ने किसके संपर्क में आकर बिंदुवादी शैली का चित्रण किया है, इस प्रकार से क्वेश्चन भी हो सकता आ जाए तो सिनियाक व क्रांस। ठीक है, 48 क्वेश्चन उनका इंपॉर्टेंट है। हरी पट्टी ये किसका चित्र है? तो ये मातिस का चित्र है। ठीक है, 49 क्वेश्चन हमारा है कि मातिस का मातिस का फाव दृष्टिकोण का सबसे प्रसिद्ध चित्र कौन सा है? तो सबसे प्रसिद्ध चित्र उनका है हरी पट्टी। ठीक है, यह चित्र फाव चित्रकारों की सैलोदोतान प्रथम प्रदर्शनी में दिखाया गया था। ठीक है, यह चित्र मादाम मातिस का व्यक्ति चित्र है जिसने चेहरे के बीचों बीच हरे रंग की पट्टी को अंकित करके चेहरे को दो स्पष्ट हिस्सों में विभाजन किया है। ठीक है, तो इस प्रकार ये एक चित्र था। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है कि ऑयल ऑन कैनवास पेंटिंग, यानी कि कैनवास पर बनी हुई ऑयल रंग से पेंटिंग है, हैट वाली महिला 1905 में San Francisco museum of modern art California में सुरक्षित चित्र किसका है? तो एक ही क्वेश्चन में काफ़ी क्वेश्चन है। ये चित्र San Francisco museum of modern art California में सुरक्षित है, मातिस के द्वारा बनाया गया हैट वाली महिला। ठीक है, ऑयल कलर है, कैनवस से बना, तो इस प्रकार से है। 51 क्वेश्चन हमारा है, मातिस के चित्रों की दूसरी एकल प्रदर्शनी 1906 ईस्वी में हुई है। ठीक है, जिसमें चित्र, रेखांकन, लिथोग्राफी, छापा चित्र, मूर्तिकला आदि प्रदर्शनी उनकी की गई थी। दोस्तों चित्रकार के साथ जो मातिस थे वो मूर्तिकार भी थे, रेखांकन भी करते थे, लिथोग्राफ भी करते थे, छापा चित्र करते थे। तो इनके अलावा भी उन्होंने चित्रकला के अलावा भी कार्य किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन हम देख सकते हैं 52, जीवन का आनंद। ठीक है, जीवन का आनंद यानी कि जॉय ऑफ लाइफ, ये चित्र 1906 में बनाया है, मातिस के द्वारा बनाया गया चित्र है। यह चित्र सैरोदा अंधे पदाम में प्रदर्शित किया गया था, ऑयल पेंटिंग है और बर्न फाउंडेशन फिलाडेल्फिया में यह सुरक्षित है। ठीक है, बर्न फाउंडेशन फिलाडेल्फिया में यह चित्र जो है सुरक्षित है। अब 1906 से संबंधित कुछ क्वेश्चन है कि testament of Orpheus, testament of Orpheus 1906 ईस्वी में फिल्म में किस कलाकार ने अपनी महती भूमिका निभाई? तो पिकासो, पिकासो के द्वारा, पिकासो ने इस फिल्म में अच्छी भूमिका निभाई है। 1906 में उन्होंने पिक्चर बनाई थी। पिकासो का आदिम काल या निग्रो काल कब था?
तो 1906 से 1908 तक उनका आदिम काल या निग्रो काल भी हम उसको कह सकते हैं, ठीक है। इस समय पिकासो निग्रो कला से प्रभावित थे और अवनियों की स्त्रियां इस काल का प्रसिद्ध चित्र है, ठीक है। अवनियों की स्त्रियां हैं, ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है। जीवन का आनंद मातिस का ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट चित्र है। तो यहाँ रखने का यही कारण है। 53 क्वेश्चन हम देख लेते हैं इसका कि मातिस के किस चित्र ने फाव कला को अंतिम रूप दिया। हम पीछे पढ़ चुके हैं जीवन का आनंद। 1906 में ये चित्र सैलोन दोतान में प्रदर्शित किया गया था। क्वेश्चन नंबर 54 हम देख लेते हैं कि चित्रकार का स्मरण पत्र, स्मरण पत्र ये 1908 में एक लेख प्रकाशित किया था मातिस ने, ठीक है। तो ये इस प्रकार से एक लेख उन्होंने किया। इसे, इसमें मातिस ने फाव चित्रकारों के दृष्टिकोण पर प्रकाश डाला है, ठीक है। चित्रकार का स्मरण पत्र में का अगर विषय पूछ लिया जाए तो फाव चित्रकारों के दृष्टिकोण पर उन्होंने प्रभाव डाला है इस पत्रिका के इस लेख के माध्यम से। 55 है, चित्रकार का स्मरण पत्र किस पत्रिका में प्रकाशित किया गया था? The Grand Revue, the Grand Revue में ये प्रकाशित किया गया है। और कुछ चित्र, कुछ चित्र सॉरी चित्र कछुआ व तीन स्नान मग्न स्त्रियां मातिस के द्वारा बनाया गया चित्र है 1908 ईस्वी में। यह मातिस का यह चित्र सेजान के प्रसिद्ध चित्र स्नान मगन, स्नान मग्नाएं से प्रभावित है, ठीक है। 57 क्वेश्चन हम देख लेते हैं हमारा जो 1908 से संबंधित है, और वो है कि मातिस ने चित्रशाला कब खोली। तो मातिस ने दोस्तों चित्रशाला खोली 1908 में, और 1908 से संबंधित हम कुछ चीज़ें हैं वो देख लेते हैं कि 1908 में क्यूबिज्म यानी कि घनवाद शब्द का प्रयोग सर्वप्रथम किसने किया? तो फ्रांसीसी कला समीक्षक लुइस वाक्सेल्स ने किया है, ठीक है। घनवाद शब्द का 1908 में हुआ है। मातिस ने चित्रशाला उस वक्त खोली थी, ठीक है ना। तो हम थोड़ा कंपेयर कर सकते हैं। और ये जो नेक्स्ट क्वेश्चन है, घनवाद को कितने भागों में बांट सकते हैं? एक तो विश्लेषणात्मक घनवाद जो 1908 से लेकर 1912 तक था, और दूसरा है कृत्रिम घनवाद जो 1912 से लेकर 1919 तक रहा। इनकी विशेषताएं हैं, विश्लेषणात्मक घनवाद 1908 से 1912 तक रहा। इसकी विशेषता थी प्राकृतिक रूपों का विश्लेषण किया और इन रूपों पर दो आयामी चित्रपटल पर बुनियादी ज्यामितीय भागों पर कार्य उन्होंने किया है, ठीक है। द्विआयामी कृत्रिम घनवाद में दोस्तों 1912 से 1919 तक जो विशेषता थी वो थी इस कला के कार्य में एक महत्वपूर्ण घटक के रूप में कोलाज सामग्री को प्रचलित किए जाने की शुरुआत उन्होंने की कृत्रिम घनवाद के पीरियड में। तो 58 क्वेश्चन हमारा है, संगीत व नृत्य चित्र फलकों के कलाकार कौन है? तो ये दोस्तों मातिस के द्वारा बनाया गया चित्र है। नृत्य यानी कि डांस 1909 में ये चित्र उन्होंने बनाया है और museum of modern art New York में चित्र दोस्तों सुरक्षित है और एक तेल चित्र है। तो दोस्तों इसी क्वेश्चन के साथ मैं आपसे विदा लेना चाहूँगा। मैं जल्द लौटूंगा इसी सीरीज के अपने नेक्स्ट वीडियो के साथ। धन्यवाद।